सुनो रेवा की कलकल 90.8 रेवा एफएम पर।
नर्मदे हर 90.8 रेडियो रेवा एफएम के सभी श्रोताओं का मैं कार्तिक स्वागत करता हूँ। आज हमारे बीच में विशेष रूप से उपस्थित हैं श्री उदय परांजपे, जो कि मराठी साहित्य अकादमी के संचालक हैं और हमसे संवाद करेंगे, हमारे बीच में कुछ अपने विचार रखेंगे। उदय जी।
रेडियो रेवा के इस सामुदायिक रेडियो स्टेशन के सभी श्रोताओं को आ, मैं उदय परांजपे संचालक मराठी साहित्य अकादमी मध्य प्रदेश संस्कृति परिषद संस्कृति विभाग के अंतर्गत काम करती है उसका संचालक हूँ। आप सभी को नमस्कार। Narmada समग्र न्यास एक बहुत बड़े विजनरी हम कह सकते हैं ऐसे स्वर्गीय अनिल माधव जी दवे और उनके साथ साथ हमारे Jabalpur के गौरव स्वर्गीय अमृतलाल जी बेगड़, Narmada प्रेमी, आप दोनों महान विभूतियों ने और NarmadaSamagra यह एक जो एनजीओ प्रारंभ किया था, आज उसका बहुत ही सुचारू रूप से संचालन हो रहा है, उसकी बहुत सी गतिविधियाँ हो रही हैं और आप दोनों विभूतियों ने जो स्वप्न देखा था उस स्वप्न के आधार पर ही सब काम चल रहा है। और माँ Narmada जी का, माँ रेवा का जो प्रवाह है, हम मध्य प्रदेश के लोगों को सबसे ज़्यादा उसका पावन जल मिलता है, हम उसके पुनीत जल का दोहन करते हैं, उसी के द्वारा हमारा प्रदेश हरित हो रहा है, हमारे प्रदेश की उन्नति हो रही है। तो इसके जल का बचाव, इसकी दृष्टि से पर्यावरण के हिसाब से यहाँ क्या होना चाहिए, इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए और एक विशेष दिशा में कैसा काम करना चाहिए, सुनियोजित तरीके से क्या काम करना चाहिए, ऐसा NarmadaSamagra कर रहा है। इसके पूर्व में भी हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री आदरणीय शिवराज जी के द्वारा Narmada सेवा यात्रा भी निकाली गई थी। उस समय भी जगह जगह वृक्षारोपण इत्यादि बड़े बड़े काम किए गए थे। Narmada का कटाव कैसे रुके उसके ऊपर बहुत बड़ा प्रयत्न हुआ था। और आज तो स्थिति ये है कि माँ Narmada के कारण केवल हमारा मध्य प्रदेश ही नहीं अपितु आसपास के प्रदेश भी इसके जल का दोहन कर रहे हैं और अपने यहाँ पर, उनके यहाँ पर भी माँ Narmada जी का पानी जा रहा है और उसके द्वारा वो प्रदेश भी फल फूल रहे हैं। तो इस प्रकार का एक बड़ा अच्छा कार्य कर रहे हैं। पर्यावरण की दृष्टि से भी यहाँ काम होता है। हम अगर अब आने वाले समय में अभी गणेश जी का त्यौहार आ रहा है तो हम सबको अब ध्यान ये रखना है कि हमें इको फ्रेंडली गणेश जी का उपयोग करना चाहिए। हम स्वयं गणेश जी की मूर्ति बना सकते हैं। NarmadaSamagra के कार्यकर्ता आकर आपको सिखा सकते हैं और स्वयं के हाथ से गणेश जी की मूर्ति बनाकर उसमें प्राण प्रतिष्ठा करना, इसका क्या अद्भुत आनंद है। क्योंकि किसी सृजन के द्वारा उसमें गणेश जी की हम प्राण प्रतिष्ठा करेंगे, हमारे हाथों के द्वारा हम बनाएंगे और फिर उसका विसर्जन भी उसी प्रकार से किसी प्रकार से नदी में कोई दूसरी गंदगी ना फैले, ऐसा सोचते हुए वो करना चाहिए। वो भी सब हमारे कार्यकर्ता बताते हैं। तो एक अच्छी गतिविधि चल रही है, एक अच्छा एनजीओ काम कर रहा है। इसके हेतु बहुत बहुत शुभकामनाएं। Jabalpur जैसा संस्कारधानी नाम है, तो वैसे ही संस्कारों से युक्त और भी आगे बढ़े। एक ये रेवा करके 90.8 ऐसा एक सामुदायिक रेडियो स्टेशन आरंभ हुआ है। इस सब को, इस संपूर्ण कार्य को मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई और बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद उदय जी, आपने हमारे बीच में काफ़ी सारी बातें रखी, विशेष करके NarmadaSamagra द्वारा किए जा रहे प्रयास और अमृतलाल वेगड़ जी और अनिल माधव दवे जी द्वारा किए गए इन प्रयत्नों को एक स्वरूप जो दिया गया उसके बारे में आपने हम सबको बताया, और साथ ही कैसे हम नदी पर्यावरण संरक्षण के लिए कार्य कर सकते हैं और नदियों में हो रहे प्रदूषण को रोक सकते हैं, इसके ऊपर आपने प्रकाश डाला। और NarmadaSamagra द्वारा किए जा रहे कार्यों, विशेष करके आओ बनाए अपने हाथों श्री गणेश, जो आगामी दिनों में कार्यक्रम के रूप में होगा, उसके बारे में कैसे हम क्या कर सकते हैं और गणेश जी की मिट्टी की मूर्ति हम बना सकते हैं, इसके ऊपर आपने प्रकाश डाला और हम सब लोगों को अवगत कराया। मैं आपका NarmadaSamagra और RadioRewa की टीम की तरफ से आभार व्यक्त करता हूँ।
सुनो रेवा की कलकल 90.8 रेवा एफएम पर।